आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, हल्दी वाला पानी कितने बड़े बड़े चमत्कार देखा जाएगा जब उसके बारे में बात करने जा रहे हैं। परसों जब मैं लाइव गई थी, मैंने दो चार चीज़ें इतनी ज़्यादा बेहतरीन, ज़बरदस्त बताई थी ना, जिन लोगों को भी अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम है कहीं ना कहीं उत्पन्न हुए जा रही है। जब बुध और राहु नेगेटिव होकर बैठ जाओ और जो पर्टिकुलर पत्री है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होनी शुरू हो जाए तो 99 पे चीज़ें अटक जाती है, कट जाती है। सोचा क्या था, क्या क्या से क्या हो गया। जो शादीशुदा ज़िंदगी में, पार्टनरशिप में इर्द गिर्द के लोगों से जो धोखा मिलता है, वहाँ पर राहु कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर मैरिज रिलेटेड इश्यूज कहीं ना कहीं बढ़े जा रहे और ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे तो उसके लिए भी आप एक चीज़ समझ लीजिए, अगर शुक्र, अगर मंगल, राहु केतु शनि से प्रभावित होएँगे तो ये वाली दिक्कतें आएँगी। एक छोड़ के दस शादियाँ कर लो, क्योंकि कितने लोग बोलते हैं पहली शादी में ही ऐसे होगा, जब दूसरी शादी होगी तब सब ठीक हो जाएगा। अरे भैया ऐसे कैसे हो जाएगा? जो पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन है वो तो वही के वही रहेंगे ना। अगर एक का पहला घर, छठा घर, दसवां घर संबंध बना रहा है वो तो वही रहेगा, आज भी, दस साल बाद भी, पचास साल बाद भी, सत्तर साल बाद भी। तो हो सकता है अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है उसकी सिचुएशन बदल जाए, लेकिन दिक्कतें तो वहीं की वहीं रहेंगी ना। तो आज जो चीज़ आपको मैं बताने जा रही हूँ, उस दिन मैंने एक कमेंट देखा था, दीदी मेरे जो हस्बैंड है वो भी लीगल मसलों में कहीं ना कहीं कहते ना फंस गए हैं, बच्चों की सेहत ठीक नहीं रह रही, आर्थिक संकट कहीं ना कहीं बढ़े जा रही हैं। तो आज जो चीज़ आपको मैं बताने जा रही हूँ, पूरा पैकेज का पैकेज ले लो। अगर इस लिहाज से अगर चलते हो, कोई दशा कोई ताकत रोक नहीं पाएगी, ये पक्का वादा करके चल रही हूँ। अब सबसे पहली चीज़ क्या करनी है, अगर हेल्थ रिलेटेड इश्यूज बढ़े जा रही हैं, नाइन्टी नाइन पे चीज़ें कट जाती हैं, शत्रु बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, अपने अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, खुद की भी वो कहते हैं ना तबीयत साथ नहीं दे रही, खुद के हालात भाग्य साथ नहीं दे रहा, तो एक ज़बरदस्त सी चीज़ आपको बताती हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहली चीज़ क्या है, एक तो माँ बगलामुखी की, माँ बगलामुखी आपने रात को पीले वस्त्र पहन के, पीले वस्त्र पहनने आपने, हाथ में हल्दी की गांठ आपने रखनी है। उसके बाद क्या करना है, गाय को पला देसी कपूर घी डालकर अग्नि जला देनी है। उसके अंदर सामग्री क्या क्या होएगी, उसके अंदर होएगा नमक, चीनी, हल्दी, घी। नमक, चीनी, हल्दी, घी, इसकी सामग्री आप बनाओगे। बगलामुखी माँ का ध्यान करते करते उनको बस हाथ में हल्दी की गांठ पकड़ के रखना है। हल्दी की गांठ जब आप ये कर लेते हो, उसको फिर मंदिर में रख दो, फिर रात को करोगे, फिर ये हाथ में रखोगे, ऐसे करके। या मंदिर में नहीं, सिराने के पास अगर रख के सोते हो तो भी ज़बरदस्त वैसे काम करेगा। भाग्य उदय होने से कोई दशा कोई ताकत रोक नहीं पाएगी। अब आपने क्या करना है, बगलामुखी माँ का सिर्फ कितनी बारी, छत्तीस बारी ओम रीम बगलामुखी सर्वदुष्ट नाम वाचा मुखम पदम स्तंभे जीवा कीले बुद्धि विनाशाय रीम ओम फट स्वाहा। एक एक आहुति देनी है। ओम रीम बगलामुखी सर्वदुष्ट नाम वाचा मुखम पदम स्तंभे जीवा कीले बुद्धि विनाशाय रीम ओम फट स्वाहा। छत्तीस, ओनली छत्तीस।
ये हल्दी वाला पानी पता है कौन सा है? आपने साइड में तांबे के तांबे के किसी ग्लास में पानी और हल्दी डाल के रख देना है। जब ये हवन ये हवन कर रहे हैं हम बगलामुखी माँ का, छत्तीस बारी, थर्टी सिक्स, ओनली छत्तीस। उसके बाद ये जो पानी है, घट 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 खुद भी पी लो, घर वालों को भी पिला दो। ओए, क्या बोलूं, कोई भी आप, मैं ज़्यादा तो नहीं कह रही, कुछ ही दिन में अपने घर के हालात, अपने इर्द गिर्द के लोगों के जो वो कहते हैं ना, जो चीज़, वो जो टेंट्रम जो आपके पीछे पड़े हुए थे, आपके चाहे ऑफिस में, चाहे इधर चाहे उधर, चाहे जो मर्जी, कैसे काबू में आएंगे आप खुद देख लेना। बेशक आपकी नेगेटिव दशा हो, नेगेटिव दशा कब कब होती है वो भी मैंने आपको बताया, जब बारहवां घर, छठा घर, आठवां घर संबंध बनाता है, ये हिडन प्रॉब्लम का कॉम्बिनेशन होता है। जल्दी जल्दी इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि शूटिंग चल रही है, है कि नहीं? तो फिर फटाफट से मुझे था कि दो चार चीज़ें बता देती हूँ। दूसरी चीज़, जब राहु और बुध कहीं ना कहीं नेगेटिव होकर बैठ जाए तो हमने जैसे बात करी अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लमें आएंगी, जो वो कहते हैं ना सब कुछ हो गया। ये आपको एक एग्जाम्पल भी दिया था, एक जो मेरे क्लाइंट थे, है ना, कैसे हस्बैंड वाइफ आए थे, रो रो के धाड़े मार मार के रो, SHAEINA जी ये हमारे साथ क्या हो गया, मतलब शादी, लड़की की शादी करी, वो भी आपको मैं क्या ही बोलूं, लेकिन मंडप में लड़का ही नहीं आया। ये होता है जिंदगी एक तरह की बेपैंदे के लोटे जैसे बन जाती है, सोचा क्या था, हो क्या का क्या गया। अब मैंने आपको उस दिन लाइव में क्या बोला था कि आपने थोड़ी सी काली सरसों में आम पन्ना मिलाकर उसको जल प्रवाह करना है। आम पन्ना लोगों को, कई कई लोगों को नहीं मिल रहा, नहीं उनको समझ आ रहा, आप कोई बात नहीं, इमली की चटनी तो आपको आती है ना समझ। काली सरसों में या काली सरसों को थोड़ा मैश कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, उसका आटा टाइप का बना लो, उसके अंदर थोड़ी सी इमली की चटनी की गोली गोली बना लो, गोली गोली को प्रवाहित कर दो, तालाब हो, नदी हो, नहर हो, कुछ हो, कोई बात नहीं। आप इसको 43 डेज तक करोगे। आपको एक चीज़ बता देती हूँ, 2024 2024 हर बंदा डर पर गया है, हमने ये सुना है, हमने वो सुना है, वो सुना है। अरे भाई, आपका जो चीज़ें पैसा पैसा आएगा कि नहीं आएगा वो आपकी दशा पे डिपेंड करता है ना बाबा। अगर तो पॉजिटिव दशा वो तो 2024 हो या 36 हो या 32 हो, वो तो आपको पैसा देगा, आप समझे। लेकिन अगर एक यूनिवर्सल एनर्जी देखी जाए तो अगर जिसका भी बृहस्पति अच्छा है, शनि अच्छा है, राहु अच्छा है, वो एक बूम दे देगा, उसके काम में बूम, उसकी चीज़ों में बूम। और अगर ये तीनों नेगेटिव हैं तो वो क्या करेगा, वो एकदम ही उस बंदे को तोड़ डालेगा। तो उसको बल देने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मैंने आपको क्या बोला था, पांच बादाम जो होते हैं, पांच बादाम, साबुत बादाम जो होते हैं, या तो उसको जल प्रवाह कर दो या दान देना शुरू कर दो। पांच बादाम, पांच बादाम। वैवाहिक समस्याएं कहीं ना कहीं बढ़े जा रही है, खत्म होने का नाम नहीं ले रही।
आपको मैंने क्या बोला? मंगल और शुक्र अगर राहु केतु शनि के साथ ग्रसित है तो ये कहीं ना कहीं शादी होते होते भी टूट जाती है। मतलब ऐसे करके, या शादी जब हुई तो पता नहीं क्या से क्या ही हो गया। जो यहाँ थे, यहाँ के यहाँ, आप खुद अपने अपने आप को पहचान नहीं पाते कि ये क्या हो गया। तो बताती हूँ, एक अनार और थोड़ा सा दूध, ये हर मंडे को, हर मंडे को, हर मंडे को आपने धर्म स्थान पे छोड़ के आना है। बढ़िया हो जाएगा, बढ़िया मतलब बढ़िया। आप समझे, ये वाली जितनी चीजें हैं, जिसका राहु, जिसका मंगल, जिसका बृहस्पति अगर नेगेटिव रिजल्ट दे रहे हैं, क्योंकि जब हम अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लमों के बारे में बात करते हैं, जब बृहस्पति का संबंध नेगेटिव बुध के साथ, नेगेटिव शनि के साथ, नेगेटिव राहु के साथ बनता है, तब भी ये वाली सिचुएशन आती है। इसके बारे में अब हम बाद में बात करेंगे, ठीक है जी। एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है। मेरा सिर्फ एक ही इंस्टाग्राम हैंडल है, SHAEINA SETH अंडरस्कोर ऑफिशियल। इसके अलावा मेरा और कोई इंस्टाग्राम हैंडल नहीं है। मेरा एक ही नंबर है, nine seven six nine one nine seven four seven zero. अगर आप कंसल्टेशन लेना चाहते हो तो व्हाट्सअप करना, मैं कॉल नहीं उठा पाती। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।